हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Til aur gud ke laddu, जो कि बनाने में बहुत ही इजी हैं। इसके लिए हमें एक कटोरी तिल लिए हैं, एक ही कटोरी हमने गुड़ लिया है। जितने तिल हैं उतनी मात्रा में हमें गुड़ लेना है और दो से तीन छोटी इलायची का पाउडर लिया है। सबसे पहले हमें पैन को, कढ़ाई को रखना है गैस पे, उसमें हमें तिल को डालना है। तिल को हमें रोस्ट करना है और हमें गैस को लो मीडियम फ्लेम पर रखना है और तिल को लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक भूरा होने तक इस तिल को भूनना है। फ्रेंड्स, तिल को भूनते हैं तो उसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आता है। इस Recipe की ख़ास बात यह है कि ये बहुत ही ज़्यादा भुरभुरी सी बनती है और सर्दियां हैं, सर्दियों में तो तिल और गुड़ के लड्डू हर किसी को बहुत पसंद होते हैं। अब ये देखिए, हमारे जो तिल हैं ये सुनहरे रंग के हो गए हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल के रख देते हैं और अब इनको ठंडा होने देंगे। हमें कभी भी गर्म तिलों को पीसना नहीं है। अब हमारे तिल ठंडे हो गए हैं। अब हमने इसको एक मिक्सी जार में डाल के इसको पीस देना है और इसको एक दरदरा पीसना है। अब देखिए, इसको थोड़ा-थोड़ा करके पीसना है, एकदम से पूरी मिक्सी नहीं चलानी है, धीरे-धीरे करके इसको पीसना है। अब देखिए हमारे तिल जो है कैसे हो गए हैं, भुरभुरे हैं, मतलब हम इनको बहुत ज़्यादा फाइन नहीं हमने इनको पीसा है। अब हम इनको एक कढ़ाई रखेंगे फिर से, उसमें एक बड़ा चम्मच घी का डालेंगे। जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा, अब हम इसमें एक कटोरी जो हमने गुड़ लिया था वो इसमें डाल देंगे। मैंने ये गुड़ जो है इसको कद्दूकस करके लिया है और कद्दूकस करने से ये जल्दी से ये मेल्ट हो जाएगा। अब देखिए इसको लगातार चलाते हुए इसको हमने मेल्ट करना है। इसमें ज़रा भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। अब देखिए हमारा जो गुड़ है वो मेल्ट होना शुरू हो गया है और ये अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें तिल जो भुने हुए थे वो डाल के इसको अच्छे से अब मिक्स करेंगे। और जो हमने इलायची पाउडर लिया था इसको मिक्स करने के बाद, इलायची पाउडर जो है वो ऑप्शनल है, आपका मन है तो डालिए, नहीं है तो बेशक ना डालिएगा। अब हम इसको लगातार मिलाते हुए गैस को बंद करके इसको लगातार मिलाएंगे। अब देखिए फ्रेंड, ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको पहले एक प्लेट में डाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। गरम-गरम Til ke laddu नहीं बनाए जाते हैं, इसको थोड़ा सा जब ठंडा हो जाएगा, और लेकिन बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, थोड़ा गुनगुना होने पर ही हम इसके लड्डू बनाएंगे। देखिए मैंने हाथों में थोड़ा सा घी लगा लिया है और इसके मैंने लड्डू बनाई हैं।
ये लड्डू खाने में बहुत ही स्वादिष्ट हैं और बनाने में भी बहुत इजी हैं, इसको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और इसको सारे बड़े शौक़ से खाएंगे घर में। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छे लगें तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.